हेलो इंजीनियर्स, कैसे उम्मीद करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। मैं आर के मिश्रा Engineers adda पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, isro की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी हुआ है क्विक बीटेक एस्पिरेंट्स के लिए, जिसका आवेदन 25 तारीख से आपका शुरू हो जाएगा, जिसमें मैकेनिकल और आप लोगों का यहाँ पे देख लेते हैं पूरी जानकारी। तो वीडियो शुरू करने के पहले मैं आप लोगों से गुजारिश करूंगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करिएगा ताकि नोटिफिकेशन से संबंधित सारी जानकारी आप लोगों को मैं दे सकूं। तो यहाँ पे जो वैकेंसी है देखिएगा, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए 90 वैकेंसी है, 65% आपका मिनिमम हमारा बीटेक में आपको होना चाहिए। सीजीपीए में आपका है तो 6.84 आपका होना चाहिए। मैकेनिकल में बम्पर वैकेंसी है, 163 पोस्ट है। सबसे बड़ी बात विदाउट गेट है और आपका रिटन टेस्ट और इंटरव्यू के बेसिस पे दिया जाएगा। तो यहाँ पे मैकेनिकल या मैकेनिकल से रिलेटेड अगर आपके पास इक्विवेलेंट डिग्री है 65% के साथ आप एलिजिबल हो। कंप्यूटर साइंस के लिए यहाँ पे 47 पोस्ट है, सेम क्वालिफिकेशंस आप लोगों का वही है, और भी सारी वैकेंसीज हैं। इसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ जो प्राइमरी लेवल पे इंफॉर्मेशन मुझे देना चाहिए, यहाँ पे सारा चीज़ है। और आवेदन की शुल्क देखिएगा दो सौ पचास रुपये है। फिर उसके बाद यहाँ पे देखिएगा प्रक्रिया जो हो गई, इन माध्यम से आप पेमेंट को अप्लाई कर सकते हो, पेमेंट को पे कर सकते हो। देखिए आजकल तो ऐसे भी आपको पता है कि सबको पता है कि आपके पास ATM, debit card, UPI, net banking सब कुछ होता है। चयन की प्रक्रिया देखिएगा, इन इन एग्जामिनेशन सेंटर पे आप लोगों का टेस्ट कंडक्ट कराया जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं written test will be conducted at the 11 venues आप लोगों को दिए हैं, जहां पे कैंडिडेट को कॉल लेटर के थ्रू भेज दिया जाएगा। ठीक है, पेपर हमारा पैन इंडिया लेवल पे होगा। और यहाँ पे देखिएगा पूरा का पूरा यहाँ पे है single objective type paper consisted of two part A and part B. Duration will be 120 minutes. Part A जो होगा मेरे प्यारे बच्चे, यहाँ पे एरिया या डिसिप्लिन स्पेसिफिक पार्ट जो आपके रिस्पेक्टेड ब्रांच का होगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे और वन एक क्वेश्चन एक मार्क्स का होगा और नेगेटिव मार्किंग हमारी हम वन थर्ड की होगी। फिर पार्ट बी जो होगा हमारा नॉन टेक्निकल सेगमेंट का होगा। यहाँ पे देखिएगा will be numerical reasoning, logical reasoning, मिला जुला के रीजनिंग का इसमें बोलबाला होने वाला है। और फिर उसके बाद इंटरव्यू में बुलाया जाएगा वन is to five के रेशियो में। तो guys this is the best. और मिनिमम हमारा यहाँ पे सेक्शनल कट ऑफ है, याद रखिएगा पार्ट ए और पार्ट बी में 50-50% लाना बहुत कंपलसरी है। और फिर उसके बाद इंटरव्यू में इंटरव्यू का भी वेटेज रखा गया है आप लोगों को। तो एग्रीगेट ये है, तो सारा चीज मिनिमम 50% इंटरव्यू में लाना जरूरी है। फिर उसके बाद यहाँ पे रिजर्व छप्पन हजार सौ का बेसिक पेमेंट स्ट्रक्चर है। और उसके बाद अगर मैं और इंपॉर्टेंट चीज आप लोगों से बात करूं तो देखो जैसे जैसे जानकारी हमें मिलेगी हम आप लोगों को साझा करेंगे। प्राइमरी ये है कि 25 तारीख से देखिएगा 16 जून तक आवेदन शुरू हो जाएगा। तो छोटा सा इंफॉर्मेशन था, मुझे लगा आप लोगों से शेयर करना चाहिए तो मैंने आप लोगों को शेयर कर दिया। और बाकी तो यहाँ पे देखो जो हमारा एज कैलकुलेशन होगा, मैक्सिमम एज लिमिट हमारा 28 साल है। शायद यहाँ पे 24 जून या 14 जून रेफरेंस दिया गया है। एक सेकेंड एज कैलकुलेशंस का भी रेफरेंस यहाँ पे दिया है, तो एक बार मैं आप लोगों से कन्वे भी कर दूंगा। एक सेकंड रुकिएगा। कहीं ना कहीं मैंने यहाँ पे देखा था नोटिफिकेशंस में कि उस पर्टिकुलर डेट को एज अ रेफरेंस लेकर के वो देखो 14/6/2023 को मैक्सिमम एज हमारा 28 साल होना चाहिए। बाकी जो कैटेगरी वाइज रिलैक्सेशन हमारे गवर्नमेंट के नियम के हिसाब से होता है वो आप लोगों को दिया जाएगा, उसमें बहुत ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो थैंक यू, वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। इसी तरह के इन्फॉर्मेशनल वीडियो के लिए हमारे साथ Engineers adda पे बने रहिए। Keep learning, keep watching. Thank you, have a great day, bye bye. किसी भी तरह का कंफ्यूजन है आप लोग बताइएगा। डिप्लोमा सॉरी बीटेक जिन्होंने लेटरल एंट्री के थ्रू किया है वो एलिजिबल है। पैन इंडिया लेवल पे वैकेंसी है तो इसमें स्टेट वाला नहीं है, सारे सर्टिफिकेट हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट की चाहिए। Thank you.